Hello friends, welcome to my youtube channel Ajeet saini. Friends, आज हम बात करेंगे Uttarakhand board class ट्वेल्थ का जो chemistry का थर्टी परसेंट syllabus डिलीट हुआ है, उन टॉपिकों के बारे में बात करेंगे कि किस चैप्टर से कितना कट हुआ है। ठीक है ना। मैं आपको बता दूँ कि आप इन टॉपिकों को पढ़ना, ठीक है ना, लेकिन एग्जाम के टाइम पर आप इनके ऊपर इतना ध्यान मत देना, लेकिन ऐसे ही पढ़ लेना, ठीक है ना, आगे के नॉलेज के लिए। ठीक है, तो आपको जो टॉपिक जो टॉपिक डिलीट हुए हैं मैंने उनको हाईलाइट किया हुआ है। आप क्या करना, या तो अपने नोटबुक में अपनी chemistry की बुक होगी जो आपके पास एबीसी मॉडर्न या दिनेश पब्लिकेशन या अदर कोई पब्लिकेशन वाली बुक, आप उन टॉपिकों को फटाफट उन पर मार्क करते जाना कि ये टॉपिक एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट नहीं है, क्योंकि ये syllabus से डिलीट हो चुके हैं। तो चलते हैं पहले चैप्टर पर, ठोस अवस्था, जिसको सॉलिड स्टेट बोलते हैं, उसमें से विद्युतीय एवं चुंबकीय गुण यानी इलेक्ट्रिकल एंड मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज, ये सब हट चुकी हैं। मैं विद्युतीय गुण में आपको बता दूँ <clears throat> कि विद्युतीय गुण में कौन-कौन आएंगे, जैसे आपका चालक हो गया, अर्धचालक हो गया, कुचालक हो गया, तो ये वाले टॉपिक हट चुके हैं विद्युतीय गुण में। चुंबकीय गुण में कौन-कौन से हट चुके हैं आपके, ठीक है ना। चुंबकीय गुण में सुनो, लोह चुंबकीय, पैराचुंबकीय और फेरी लोह चुंबकीय, ठीक है ना, तो ये टॉपिक हट चुके हैं, तो आप इनको मत करना, ठीक है ना। आगे चलते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है जो हमारा वो है चैप्टर टू है हमारा विलयन, ठीक है ना। विलयन में आपका सिर्फ और सिर्फ एक ही टॉपिक हटा है, बाकी आपको सभी करने हैं। असामान्य मोलर द्रव्यमान, असामान्य मोलर द्रव्यमान आप जानते होंगे, आपने अच्छी तरह पढ़ चुके होंगे इसको। असामान्य मोलर द्रव्यमान वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट होता था एग्जाम के लिए, लेकिन इसको हटा दिया गया है। इसमें कौन-कौन से असामान्य मोलर द्रव्यमान में आपको कौन-कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी, जैसे वी-, विलयन में विलय के वियोजन, विलयन में विलय के संयोजन यानी संगुणन, ठीक है ना, और वानठाप कारक, ये सब उसमें आते हैं, तो आपको बिल्कुल भी ये टॉपिक नहीं करना। और साथ में बता दूं, असामान्य मोलर द्रव्यमान अणुसंख्या गुणधर्म से रिलेटेड है, जिसमें चारों के चारों आते हैं, क्वथनांक में उन्नयन, हिमांक में अवनमन, ठीक है ना, विलयन में विलय का वियोजन और संगुणन यानी संयोजन, ठीक है ना। तो उसमें आपको देखना है, बस ये टॉपिक आपको नहीं करने इसमें, किसमें, विलयन यानी सॉल्यूशन चैप्टर में असामान्य मोलर द्रव्यमान, बाकी आपको सब कुछ करना है, ठीक है। जो हाईलाइट किए हुए हैं मैंने, बाकी ये नहीं आपको करने, ठीक है। चलते हैं चैप्टर थर्ड में, विद्युत रसायन। विद्युत रसायन में आपको सभी टॉपिक करने हैं। आपको शुष्क सेल टॉपिक नहीं करना, गैल्वानिक सेल टॉपिक नहीं करना, लेड संचयक सेल आपको नहीं करना, ईंधन सेल आपको नहीं करना और संक्षारण, ठीक है ना, ये भी आपको नहीं करना, ठीक है ना। संक्षारण के बचाव, ठीक है ना, ये वाले, ये वाला संक्षारण का संक्षारण का पूरा टॉपिक आपको हटा देना। और साथ में फैराडे के नियम, ये भी आपके टॉपिक से डिलीट हो चुका है, ठीक है ना। तो आप जो ये येलो कलर का आपको दिखाई दे रहा है मार्क, ये वाले टॉपिक आपको नहीं करने, ठीक है। आगे चलते हैं चैप्टर फोर्थ, जो, जो चैप्टर फोर्थ है हमारा रासायनिक बलगति, ठीक है ना। रासायनिक बलगति में सिर्फ एक टॉपिक कट हुआ है, वो है रासायनिक अभिक्रिया का संगठक सिद्धांत। रासायनिक अभिक्रिया का संगठक सिद्धांत, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है ना, लेकिन इसको भी डिलीट कर दिया गया है रासायनिक बलगति में से। आगे चलते हैं चैप्टर फाइव, पृष्ठ रसायन, सरफेस chemistry. सरफेस chemistry में से आपके क्या क्या टॉपिक हटे हैं, उत्प्रेरण, कैटेलाइज, कैटेलाइज और समांगी विषमांगी उत्प्रेरण, सक्रियता एवं चयनात्मक एंजाइम उत्प्रेरण, ठीक है ना। तो एंजाइम उत्प्रेरण भी आपका हट चुका है और समांगी विषमांगी उत्प्रेरण भी आपका हट चुका है और साथ में आपका इमल्शन यानी पायस भी हट चुका है, ठीक है ना। तो आप अपनी बुक में इन टॉपिकों को लिखते जाना और इनको आप पढ़ना, बशर्ते एग्जाम के एग्जाम के टाइप से मत पढ़ना, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में इनसे कुछ नहीं पूछा जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आगे चलते हैं हम अपने टॉपिक पर। आगे चैप्टर सिक्स है जो तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम। आपको चैप्टर सिक्स टोटली डिलीट कर देना है, आपको हटा देना है इसको। चैप्टर सिक्स में से आपको कुछ नहीं पढ़ना, लेकिन मैं आपको बता दूं चैप्टर सिक्स में से आपको क्या पढ़ना है, क्योंकि वन मार्क्स में पूछा जा सकता है कि जितने भी अयस्क हैं, ठीक है ना, जैसे आयरन का अयस्क क्या हो गया, ठीक है ना, तो आपको अयस्क वाला टॉपिक आपको ज़रूर करना है चैप्टर सिक्स में से, उसको मिस मत करना क्योंकि उससे वन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना। तो आपको चैप्टर सिक्स बिल्कुल नहीं करना, जो टॉपिक मैंने बताया आपको वही करना है, ठीक है ना। अयस्क पूछे जा सकते हैं किसी भी टाइप से, ठीक है ना, तो वो आपने कर लिया होगा, कर चुके होंगे, ठीक है ना। तो आपको चैप्टर सिक्स बिल्कुल भी नहीं करना, छेड़ना भी मत इसको, ठीक है, एग्जाम में से कुछ नहीं आएगा इसमें से। आगे चलते हैं जो चैप्टर सेवन है पी ब्लॉक के तत्व। आपको पी ब्लॉक के तत्व में से यानी पी ब्लॉक एलिमेंट्स में से आपको कौन-कौन से टॉपिक हटाने हैं, कौन-कौन से नहीं पढ़ने। वर्ग पंद्रह के तत्व यानी जो हमारे वर्ग पंद्रह के तत्व हैं उसमें से आपको क्या-क्या नहीं पढ़ना। जो हाईलाइट है उसको ध्यान से देखो। नाइट्रोजन के ऑक्साइड सिर्फ संरचना, यानी नाइट्रोजन के ऑक्साइड आपको नहीं पढ़ने बिल्कुल भी, ठीक है ना। आगे चलते हैं फास्फोरस अपरूपों के प्रकार, ये नहीं आपको पढ़ने। फास्फोरस के आपको पता है लाल फास्फोरस होता है वो वाले आपको, ठीक है ना।
ये आपको कुछ नहीं पढ़ना। फास्फोरस के यौगिक आप, फास्फोरस के यौगिक आपको कुछ नहीं पढ़ना। फास्फीन ये आपको पढ़ना नहीं। Halide P C L three, P C L five, ठीक है ना, विरंजन एवं गुण एवं ऑक्सी अम्ल, ये आपको कुछ नहीं पढ़ना, ठीक है। बस इनके बारे में आपको जानकारी होनी ज़रूरी है आगे के लिए। वर्ग सोलह, जो वर्ग सोलह है वो वर्ग सोलह के तत्व में आपको क्या क्या नहीं पढ़ना। एच टू एस ओ फोर अम्ल, औद्योगिक विधि से उत्पादन, गुण एवं उपयोग, सल्फर के ऑक्सी अम्ल, आपको ये टॉपिक नहीं पढ़ना। किसमें से? वर्ग सोलह के तत्व में से। यानी आपको सीधे सीधे संपर्क विधि, जो कॉन्टैक्ट मेथड होता है एच टू एस ओ फोर एसिड का, वो आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना, ठीक है ना। ये टॉ-, ये टॉपिक हट गए हैं। आगे वर्ग सत्रह के तत्व सब कुछ पढ़ना है आपको, वर्ग अट्ठारह के तत्व सब कुछ पढ़ना है। डी एवं एफ, एफ ब्लॉक के तत्व पर आते हैं हम, यानी D and F block elements chapter eight पर आते हैं। चैप्टर एट में आपको जो मार्क दिखाई दे रहे हैं ये टॉपिक नहीं पढ़ने हैं, जैसे K two C R two O seven, potassium, potassium dichromate and K M N O four, ठीक है ना, के एम एन ओ फोर का विरचन एवं गुण, ये वाला आपको टॉपिक नहीं, मतलब K, K two C R two O seven और K M N O four potassium permanganate, आपको इसका ना तो मेथड पढ़ना है ना इसके प्रॉपर्टीज पढ़नी है, ये टॉपिक पूरा डिलीट हो चुका है। आगे लैंथेनाइड में आपको लैंथेनाइड आपको पढ़ना है, जिसमें आपको इलेक्ट्रॉन विन्यास ऑक्सीकरण आना चाहिए, ये एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। लेकिन लैंथेनॉइड में आपको रासायनिक अभिक्रियाशीलता टॉपिक वाला टॉपिक आपको छोड़ देना है। कौन सा? केमिकल रिएक्टिविटी, रासायनिक अभिक्रियाशीलता आपको छोड़ देना है। आगे एक्टिनोइड, एक्टिनोइड आप, एक्टिनोइड को आप छेड़ना भी मत, एक्टिनोइड एग्जाम के दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट नहीं है, डिलीट हो चुका है। आगे चलते हैं चैप्टर नाइन, जिसको बोलते हैं उपसहसंयोजन यौगिक। उपसहसंयोजन यौगिक को ऑर्डिनेशन कंपाउंड, आपको इसमें से क्या हटाना कि उपसहसंयोजन यौगिकों की महत्वता, यानी आपको लास्ट में दिखाई दे रहा है ये महत्व, उपसहसंयोजन यौगिकों की महत्वता गुणात्मक विश्लेषण में धातु एवं जैविक निकायों का निष्कर्षण, ये आपको हटा देना है। बाकी आपको सब कुछ पढ़ना है, ये आगे दिखाई दे रहा समावयवता तक आपको सब कुछ पढ़ना है, दिखाई दे रहा ना आपको कि परिचय, लिजेंड, समन्वय संख्या, रंग चुंबक गुण एवं आकृति, एक केंद्रीय उपसहसंयोजन यौगिकों के आईयूपीएसी नाम, पद्धति, उपसहसंयोजन यौगिकों में आबंधन, समावयवता, बस आपको यहाँ तक पढ़ना है, बाकी आगे का ये नहीं पढ़ना। आगे चलते हैं, जो आपको चैप्टर टेन हेलो एल्केन और हेलो एरिन आपको दिखाई दे रहा होगा, हेलो एल्केन और हेलो एरिन चैप्टर कौन सा टेन, इसमें आपको दिखाई दे रहा होगा, लिख लेना आप, ठीक है ना। डाइक्लोरोमेथेन ये आपको नहीं पढ़ना, ट्राइक्लोरोमेथेन आपको ये नहीं पढ़ना, आयोडोफॉर्म आपको नहीं पढ़ना, फेरोन आपको नहीं पढ़ना, D T, D D T के अनुप्रयोग एवं वातावरणीय प्रभाव एनवायरमेंटली इफेक्ट, ये आपको टॉपिक नहीं पढ़ने, ठीक है। आगे चलते हैं, हमारे पास आगे है चैप्टर अलेवन, अल्कोहल एवं फिनोल। अल्कोहल में आपको कौन से टॉपिक नहीं पढ़ने जो हाईलाइट है, कुछ महत्वपूर्ण यौगिक <clears throat> मेथेनॉल एवं एथेनॉल के उपयोग। आपको क्या नहीं पढ़ना, सब कुछ पढ़ना है आपको अल्कोहल एवं फिनोल में चैप्टर इलेवेंथ में, बस आपको मेथेनॉल और एथेनॉल के यूज नहीं पढ़ने, आपको उपयोग नहीं पढ़ने। आगे चलते हैं चैप्टर ट्वेल्व, एल्डिहाइड एवं कीटोन कार्बोक्सिलिक अम्ल। आपका चैप्टर बारह टोटली डिलीट हो चुका है, ठीक है ना, इसको मत करना, ठीक है। लेकिन इसमें से आप चैप्टर ट्वेल्व में से क्या करना, आईयूपीएसी नामकरण सीख लेना कि कैसे, अ, जो एल्डी एसिटल्डिहाइड, ठीक है ना, आगे ऐसे ये इनके आईयूपीएसी नामकरण आप सीख लेना, ठीक है, आगे ये काम आते हैं सभी में। आगे चलते हैं चैप्टर ट्वेल्व, पता लग गया आपको पूरा कंप्लीटली डिलीट हो चुका है। चैप्टर थर्टीन पर चलते हैं, अमीन पर। अमीन में आपका डाई एजोनियम लवण विरचन यानी उसके जो मेथड हैं, रासायनिक अभिक्रिया है, कृत्रिम, यहाँ पर कृत्रिम कार्बनिक लिखा हुआ है, इसको सही कर लेना, कृत्रिम कार्बनिक या रसायन में इनकी महत्वता। सीधी सी बात मैं आपको बताऊँ, डाई एजोनियम लवण, ठीक है ना, डाइएजोनियम साल्ट आपको टोटली डिलीट कर देना है, ठीक है ना, अपनी बुक में से या अपने नोट्स में से। आगे चलते हैं चैप्टर फोर्टीन, जो जैव अणु यानी बाई मॉलिक्यूल्स हैं। बाई मॉलिक्यूल्स में आपको क्या क्या नहीं पढ़ना वो देखो। कार्बोहाइड्रेट में आपको क्या नहीं पढ़ना, ओलिगोसैकेराइड जिसको स-, अ, जिसमें सुक्रोस आता है, ठीक है ना, लैक्टोस आता है, माल्टोस आता है, ये नहीं आपको पढ़ना। पोली, पो, अ, पॉलीसैकेराइड में स्टार्च आता है, सेलुलोज आता है, ग्लाइकोजन आता है, उनका महत्व। आपको कार्बोहाइड्रेट में कौन कौन से टॉपिक नहीं पढ़ने, ओलिगोसैकेराइड नहीं पढ़ना आपको और पॉलीसैकेराइड नहीं पढ़ना आपको, ठीक है ना। बाकी आपको सब कुछ पढ़ना है, ये वर्गीकरण, एल्डोस एवं कीटोस, मोनोसैकेराइड, ग्लूकोज और फ्रक्टोज तक आपको सब कुछ पढ़ना है। प्रोटीन में आपको एंजाइम बिल्कुल नहीं पढ़ना, ठीक है ना। विटामिन में आपको, विटामिन आपको बिल्कुल नहीं पढ़ना, विटामिन आपको डिलीट कर देना है कम्प्लीटली। आगे चलते हैं chapter fifteen polymers. Chapter, chapter fifteen जो पॉलीमर्स है वो टोटली डिलीट हो चुका है, ठीक है ना, ये इसमें से बिल्कुल भी आपको कुछ नहीं पढ़ना। आगे चैप्टर सिक्सटीन दैनिक जीवन में रसायन, देखो बहुलक भी पूरा हट चुका है और चैप्टर सिक्सटीन भी आपका पूरा हट चुका है दैनिक जीवन में रसायन। तो कौन-कौन से, ये सिक्सटीन भी कम्प्लीटली हट चुका है, ठीक है, और फिफ्टीन यानी पंद्रहवा भी पूरा हट चुका है। आगे जो आपका चैप्टर है बारहवा, एल्डिहाइड एवं कीटोन कार्बोक्सिलिक अम्ल, ये भी कम्प्लीटली पूरा हट चुका है। और चैप्टर नंबर जो सिक्स है वो भी आपका कम्प्लीटली हट चुका है, ठीक है ना। तो फ्रेंड तो डियर फ्रेंड्स, यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो, हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के पास हमारे वीडियो के लिंक को शेयर कीजिए, ठीक है ना। आपका सपोर्ट ही हमको आगे तक ले जाएगा। और जल्दी हमारे फ्रेंड्स आप एक हज़ार सब्सक्राइबर जल्दी से कराइए, क्योंकि ये यूट्यूब का एक रूल है कि जब आपके एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो आप ऑन लाइव क्लास दे सकते हो। तो फिर हम लाइव क्लास में आपसे पूरी बातचीत करेंगे, ठीक है ना। आपके लिए रेगुलर क्लास लाएंगे chemistry, फिजिक्स और mathematics की। तो आप हमको दिल से सपोर्ट कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.